omshanti. आप सबको स्वागत है चौदह मार्च की शिरोदान में। परमपिता परमात्मा कहते हैं कि हमें निरंकारी होकर के सेवा करनी चाहिए और ज्ञान की प्रत्यक्षता करनी चाहिए। तो आज परमात्मा के महावाक्य में सुनते हैं, रूहानी अथॉरिटी के साथ निरंकारी बन सत्य ज्ञान का प्रत्यक्ष स्वरूप दिखाने वाले सच्चे सेवाधारी बाबा। विस्तार में चलें। जैसे वृक्ष में जब संपूर्ण फल की अथॉरिटी आ जाती है तो वृक्ष झुक जाता है, जितना उसमें फल लगेगा उतने उसकी टहनियाँ झुकेंगी, अर्थात निर्माण बनने की सेवा करता है। ऐसे रूहानी अथॉरिटी वाले बच्चे जितनी बड़ी अथॉरिटी उतने निर्माण और सर्व के स्नेही होंगे, उतना उनके अंदर ह्यूमिलिटी रहेगी, नम्र रहेंगे वो और सर्व के स्नेही होंगे। अल्पकाल की अथॉरिटी वाले अहंकारी होते हैं, लेकिन सत्यता की अथॉरिटी वाले अथॉरिटी के साथ निरंकारी होते हैं। उनको पता है कि लास्ट में सूर्य उगेगा ही उगेगा और सत्य की जीत होगी होगी और सूर्य को कोई छुपा नहीं सकता। तो इसी तरीके से जिनके अंदर अहंकार होता है वो हमेशा अपने सत्य को प्रत्यक्ष नहीं कर पाते, वो झूठ के सपोर्ट में चलते हैं, झूठ के साथ आगे बढ़ते हैं और कहीं ना कहीं हार खा लेते हैं। तो परमात्मा कहते हैं यही सत्य ज्ञान का प्रत्यक्ष स्वरूप है, उन्हें इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती। सच्चे सेवाधारी की वृत्ति में जितनी अथॉरिटी होगी उसकी वाणी में उतना ही स्नेह और नम्रता होगी। बहुत इंपॉर्टेंट है, सच्चे सेवाधारी की वृत्ति में जितनी अथॉरिटी होगी, उसकी जो एटीट्यूड जो है सबके प्रति, उसमें जितनी अथॉरिटी होगी उसकी वाणी में उतना ही स्नेह और नम्रता होगी। बोल में स्नेह और नम्रता होगी। तो हमें अपने आप को चेक करना है कि हमारे अंदर कितना अभिमान है, अहंकार है। ज्ञान, रूहानी ज्ञान मिलने से अगर अभिमान ज़्यादा बढ़ता है तो उसका एक ही साइन है कि हमारे अंदर कहीं ना कहीं ईगो बहुत ज़्यादा हो रही है, हमारे वचनों में उतार चढ़ाव आ रहा है, कहीं ना कहीं स्नेह ख़त्म हो रहा है, कहीं ना कहीं स्नेह ज़्यादा बढ़ रहा है। ये उतार चढ़ाव ही एक प्रत्यक्ष स्वरूप है कि हमारे अंदर कहीं ना कहीं अभिमान बढ़ता जा रहा है। तो इसको और समझने के लिए आप brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय में जाइए और वहाँ पर इस ज्ञान को समझिए। omshanti.